नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अतुल और यह है Samsung Galaxy Device दोस्तों कर आप Samsung का फोन यूज करते होंगे तो आपने उस फोन में एक एशु को फेस किया होगा उसमें ऐसा होता है कि आप जो भी फोल्डर क्रेट करते हो अपने MyFiles आप में मानलोग फोल्डर के अंदर फोल्डर या फिर ऐसा कोई फोल्डर क्रेट करते हो अजिप साणाम देकर A, B, C, D, X, Y, Z तो Samsung के फोन में ACX से की सिस्टम बिचर्ड करता है कि कोदर फोल्डर कामका है कोदर कामका है और जो फोल्डर कामका है तो उस फोल्डर को देलिट करते था अपने आप तो अगर आपने कोई folder create किया होगा और ऐसा अजिपसा नाम दिया होगा folder के अंदर folder create किया होगा तो सकता है कि आपके जो folders होंगे वो delete हो जाएंगे आप आज create करोगे अगले दिन आप देखोगे तो आपका जो folder होगा गायव हो चुका होगा आपने इस issue को face किया होगा अगर नहीं किया तो tension मत लेना आपका भी number आ सकता है इसलिए अगर आप चाहते हो कि आपका भी number ना है आपके जो folder से अपने आप delete ना हो तो आपको एक settings को off करना है 99% लोगों की phone में ये settings on है इसलिए आपको इस settings को off करना है जल्दी से जल्दी तो आपको जाना है settings में battery and device care में 3Dot पे टाप करना है जाना है storage booster में और last में option होगा यहाँ पे आप देख सकते हो auto delete unnecessary data और अगर आप इस पे टाप करोगे तो यहाँ पे होता है schedule कि ये कब होता है हर रोज होता है आधिर रात में midnight में यह होता है और क्या होता है unnecessary files cache files log files unnecessary folders delete होते हैं अपने आप अब इस system को तो पता होता है लेकिन कई बार होता है system ठीक से work नहीं करता तो कई बार system को ऐसा लगता है कि ये काम की नहीं है आपके काम की है लेकिन system को लगेगा कि ये phone के लिए काम की नहीं है तो files और folders भी delete कर देगा phone अपने आप तो इसलिए आपको इस settings को off करना है ठीक है अगर आप इसे off नहीं करोगे तो आपका भी number आएगा और आप भी अपने जो important files या folder से उसे गवाद होगे इसलिए अगर आप अपने folders को गवारा नहीं चाहते auto delete नहीं करना चाहते तो आपको इससे off रखना है हमेशा के लिए दोस्तों तो ये था इस वीडियो में आप मैंसे कितने लोगों ने ऐसे issue को face किया है आप मुझे बता सकते हो comment box में अगर आपको गवी सवाल हो तो आप हमें पुछ सकते हो आप मुझे इसाग्राम पे या फिर twitter पे भी message कर सकते हो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों